Plane. तो motion in a plane ये नीट का MTG NEET unsolved paper है, तो इसी को आज हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखिए स्केलर एंड वेक्टर्स, यानी सदिश और अदिश पर एक क्वेश्चन आया है। तो कह रहा है identify the vector quantity among the following. कहने का मतलब ये है कि ये जो चार विकल्प दिए गए हैं, इन चार विकल्प में से कौन सी वेक्टर क्वांटिटी है, यानी सदिश राशि है, ये हमको बताना है। तो हमने आपको बताया था कि वेग, संवेग, बल, आवेग, त्वरण, इतना तो मोटा मोटा आप याद रखिए, ये सब सदिश राशियां। तो एंगुलर मोमेंटम यानी कोणीय संवेग ये सदिश राशि है। तो ये देखिए पहला का बी ऑप्शन सही है, since the angular momentum has both magnitude and direction. तो ये कह रहा है कि क्योंकि जो कोणीय संवेग है यानी एंगुलर मोमेंटम है, उसमें दोनों होते हैं, मैग्नीट्यूड तथा डायरेक्शन, <clears throat> यानी परिमाण और दिशा दोनों होती है। तो it is a vector quantity, इसलिए यह सदिश राशि है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा addition and subtraction of vector. तो सदिशों का जोड़ना एवं घटे-, घटाना ग्राफिकल मेथड से, <clears throat> यानी ग्राफ बना करके। तो कह रहा है six vector, vector A through vector F, छह वेक्टर हैं वेक्टर ए से लेकर के वेक्टर एफ तक, A B C D E F, ये सब वेक्टर हैं। Have the magnitude and direction indicated in the figure. तो इसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जैसा इस चित्र में दिखाया गया है उसी प्रकार है। Which of the following statement is true, तो कह रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही है। ये चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से कौन सा सही है। तो यहाँ पर देखिए, अगर वेक्टर डी को वेक्टर ई से जोड़ा जाए तो ये वेक्टर ई है, तो वेक्टर ई को अगर यहाँ पर रख दिया जाए इस प्रकार से, तो ये उठ करके यहाँ पे आ जाएगा, तो इसका परिणामी इस तरह जाएगा, इस तरह से, जैसे ये वेक्टर एफ गया। तो वेक्टर डी और वेक्टर ई को अगर जोड़ा जाए तो इसका परिणामी इस प्रकार से जाएगा जैसा हम लोग पढ़ते चले आए हैं। तो इसलिए C option vector D plus vector E equal to vector F, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पर देखिए उसी प्रकार से वेक्टर डी इस तरह बना था, जो जैसा बना है उसी तरह वेक्टर ई को इससे जोड़ना है तो यहाँ पर रख दिए। दो तरीके से जोड़ सकते हैं, <clears throat> या तो वेक्टर ई इस तरह है, वेक्टर डी इस तरह है, वेक्टर ई को इस तरह जोड़ के ये परिणामी हो जाएगा, या वेक्टर डी जो पहला वाला वेक्टर है उसके सर से जो जिसको जोड़ना है उसकी पूंछ को रख देते हैं तो सर इधर हो जाएगा और यहाँ से यहाँ मिलाएंगे तो इसी तरह यह परिणामी इधर को जैसे है वैसे आ जाएगा। तो दो तरीके से जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से रखा है, इसको ऐसे हम डॉट डॉट मिलाएंगे इस तरह, फिर मिलाएंगे इस तरह, तो ये जो हमारा चतुर्भुज बनेगा उसी के यहाँ से मिला देंगे इस कॉर्नर को यहाँ से, तो यही हमारा परिणामी होगा। तो फ्रॉम फिगर अगर चित्र से देखा जाए तो vector D plus vector E equal to vector F हो जाएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर, वेक्टरों का घटाना या वेक्टरों का जो <clears throat> घटक होते थे उनको अलग-अलग करना। तो if a unit vector is represented by 0.5 I cap minus 0.8 J cap plus C K cap, कह रहा है अगर एक यूनिट वेक्टर का मतलब एकांक सदिश, यूनिट का मतलब एक, वेक्टर का मतलब सदिश, तो एकांक सदिश को इस प्रकार से दर्शाया जाए तो कह रहा है इसमें जो सी लिखा हुआ है इस सी की वैल्यू क्या होगी, then the value of C is, C की वैल्यू क्या होगी। <clears throat> तो इसको देखते हैं। तो यहां पर देखिए ये फॉर ए यूनिट वेक्टर, अगर यूनिट वेक्टर को हम देखें तो हमने बताया था कि यूनिट वेक्टर को जब भी लिखा जाता है तो उसके ऊपर कैप टोपी लगा करके लिखा जाता है, तो एन कैप का मतलब ये यूनिट वेक्टर है। अब अगर ये दो खड़ी लकीरें खींच दी जाए तो इसका मतलब ये होता है कि इस यूनिट वेक्टर का परिमाण निकालना चाहते हैं। परिमाण का मतलब जो पहले संख्या लिखी रहती है, तो इसको एन कैप कर दिया परिमाण में, तो ये हमारा यूनिट वेक्टर, उसका नाम ही है यूनिट वेक्टर का मतलब एकांक सदिश, तो एकांक सदिश का मतलब उसका परिमाण एक होगा, तो ये देखिए बराबर एक लिख दिया। तो इसी प्रकार इसका पूरे का निकाला गया। तो ये जो वेक्टर दिया था 0.5 I cap minus 0.8 J cap plus C K cap, तो इसका <clears throat> अगर मॉड कर दें तो इसका परिणाम अगर निकालना हो तो परिमाण यूनिट वेक्टर चूँकि एकांक सदिश होता है तो ये एक हो गया। अब देखिए आई जे के ये सब जो है एक दूसरे के 90 डिग्री पर होते हैं, यक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। यक्स एक्सिस में आई कैप होता है, वाई में जे कैप, जेड में के कैप, बहुत बार बता चुके हैं। और सब चूँकि 90 डिग्री है तो अगर हमको परिमाण निकालना है तो पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगी, क्योंकि परिमाण जो होगा सबका विकर्ण होगा। तो पाइथागोरस प्रमेय ये कहता है कि लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पर इन सब का स्क्वायर करके जो परिमाण यानी जो विकर्ण है उसका स्क्वायर कर दिया, तो ये हमारा आ गया। इसका स्क्वायर होगा तो 0.25 हो जाएगा, इसका स्क्वायर होगा तो देखिए माइनस के साथ स्क्वायर होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो plus 0.64 plus C square बराबर वन हो गया। अब देखिए जब इसका स्क्वायर होगा तो 0.5 आई कैप गुणे 0.5 आई कैप होगा, तो आई आई के साथ गुणा होता था तो वन होता था, वन होता था, पीछे कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है। जे जे के साथ होगा तो वन होगा, के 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 साथ होगा तो वन होगा। तो ये हमारा सॉल्व करने पे सी बराबर आ गया under root zero point one one. तो तीन का बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, वेक्टर एडिशन एनालिटिकल मेथड। तो एनालिटिकल मेथड द्वारा सदिशों का जोड़ना। तो हमसे क्वेश्चन में कह रहा है कि if the magnitude of sum of two vectors is equal to the magnitude of difference of two vector then angle between these vector is. तो कहने का मतलब ये है कि कह रहा है कि दो सदिश हैं, उनका अगर हम जोड़ देते हैं तो जो जोड़ने पर जो मैग्नीट्यूड आता है वो बराबर होता है उनके घटाने पर जो मैग्नीट्यूड आता है। तो कह रहा है वो दोनों किस कोण पर हैं, ये हमसे पूछा जा रहा है। <clears throat> तो देखते हैं इसको। तो कह रहा है let the two vectors be vector A and vector B. अगर हम मान लें कि एक वेक्टर ए है एक वेक्टर बी है, then magnitude of sum of vector A and vector B, तब दोनों का जोड़ने के बाद परिमाण क्या होगा। तो जोड़ दिया vector A plus vector B जोड़ दिया। अब इसका परिमाण निकालना है तो खड़ी लाइन खींच देते हैं जिसको मॉड ऑफ बोलते थे हम, तो मॉड ऑफ हो गया vector A plus vector B magnitude के लिए। अब इनका मैग्नीट्यूड निकालना है तो मैग्नीट्यूड निकालने का फार्मूला होता है अंडर रूट, तो ये हो ए वेक्टर है तो A square plus B square plus two A B cos theta, ये फार्मूला होता है थीटा के टर्म में अगर एंगल दिया हो तो। And magnitude of difference, Difference of vector A and vector B. अब डिफरेंस के लिए तो यही mod of vector A minus vector B हो जाएगा, तो under root A square plus B square minus two A B cos theta होगा, ये हो जाएगा। तो आप दोनों को जो है <clears throat> कह रहा है दोनों का मैग्नीट्यूड घटाने और जोड़ने पर बराबर होता है, तो दोनों को हमने बराबर कर दिया। Mod of vector A plus vector B बराबर mod of vector A minus vector B, ये हमको क्वेश्चन में कह रहा है खुद ही। तो अब ये हो जाएगा अंडर रूट, इसका मान हो गया A square plus B square plus two A B cos theta बराबर under root A square plus B square minus two A B cos theta. तो ये हमारा सॉल्व करने पर four A B cos theta बराबर जीरो आ गया। ये ये कटेगा और ये इधर आ जाएगा तो ये जुड़ जाएगा, तो four A B cos theta हो जाएगा, एक तरफ जीरो हो जाएगा। तो four A B cos theta बराबर जीरो, इसलिए four A B not equal to zero, चूंकि four A B not equal to zero इसलिए कॉस थीटा बराबर जीरो या कॉस थीटा बराबर जीरो में थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री होता है, कि नाइन्टी डिग्री में कॉस थीटा का मान जीरो होता है। तो हमारा एंगल निकल के क्या आ गया, नब्बे डिग्री। तो चौथे क्वेश्चन का आंसर हमारा हो गया डी। अब पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है the vector A and vector B are such that mod of vector A plus vector B बराबर mod of vector A minus vector B. तो कह रहा है the angle between the two vector is. अभी यही ऊपर वाला क्वेश्चन था, उस सॉल्व करने पे जो निकला है उसी को अब नीचे वाले में पूछ लिया है। तो पांच का बी ऑप्शन हो जाएगा नाइन्टी डिग्री। तो देखिए जैसे क्वेश्चन में बताया है वैसे करते चले जाएंगे। तो let theta be angle between vector A and vector B. अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी के कोण बीच का कोण थीटा है तो जैसा क्वेश्चन में कह रहा है mod of vector A plus vector B बराबर mod of vector A minus vector B, then mod of vector A plus vector B का स्क्वायर बराबर mod of vector A minus vector B का स्क्वायर। तो ये हमारा आ जाएगा A square plus B square plus two A B cos theta, minus वाले में आ जाएगा A square plus B square minus two A B cos theta, या फिर four A B cos theta बराबर जीरो और कॉस थीटा बराबर जीरो, तो थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री। जैसा पीछे चौथा क्वेश्चन है सेम उसी प्रकार ये भी है।
तो पांचवें का हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब छठवां क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है if mod of vector A plus vector B बराबर mod of vector A plus mod of vector B then angle between A and B will be. अब देखिए, दोनों वेक्टर को पहले जोड़ के फिर उसका परिमाण निकाला है। इसमें क्या है, पहले ही परिमाण निकाल लिया है, बाद में जोड़ा है। दोनों बातों को समझिए। इसमें दोनों का एक साथ देके परिमाण ये डंडा खींचा गया है। इसका मतलब यह है कि vector A plus vector B को जोड़ा है तब परिमाण निकाला है। इसमें क्या है, पहले ही परिमाण निकाल लिया है क्योंकि पहले डंडा खींच दिया है, प्लस बीच में बी के बाद डंडा खींचा है। बी पे डंडा अलग है, ए पे डंडा अलग है। इसका मतलब पहले ए का परिमाण निकाल लिया, बी का परिमाण निकाल लिया, फिर जोड़ा है। तो इसको देखते हैं। हम्म तो यहाँ देखिए mod of vector A plus mod of vector B बराबर mod of vector A plus mod of vector B. If vector A parallel vector B, अगर वेक्टर ए वेक्टर बी के समांतर है, ये दो लाइनें खींची गई हैं, इसका मतलब होता है एक दूसरे के समांतर है। <clears throat> तो समांतर है तो सीधी सी बात है कि कोण जीरो डिग्री होगा। अगर एक ही दिशा में इनका, एक ही दिशा में वेक्टर ए और वेक्टर बी है तो समांतर है तो कोण जीरो डिग्री होता है। अगर विपरीत दिशा में है और समांतर है तो कोण 180 डिग्री होता है। तो छह का सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, जीरो डिग्री। उनके बीच का एंगल क्या होगा, जीरो डिग्री। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। कह रहा है the magnitude of vector A plus vector A comma vector B comma vector C are तीन चार एंड पांच यूनिट रेस्पेक्टिवली। तो कह रहा है if vector A plus vector B बराबर वेक्टर सी हो तो कह रहा है the angle between vector A and vector B is. तो क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि ये तीन सदिश राशियां हैं ए बी सी, उनमें उनके परिमाण तीन चार और पांच हैं। कह रहा है अगर वेक्टर ए वेक्टर बी जोड़ दिए जाएं तो वो वेक्टर सी के बराबर हो जाते हैं, तो उनके बीच का कोण क्या होगा, तो इसको देखते हैं। तो जैसे कह रहा है पहले उसको लिख लेंगे। तो let theta be angle between vector A and vector B. तो क्वेश्चन में हमसे कोण मा पूछ रहा है तो हमने मान लिया कि वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का कोण क्या है, थीटा है। अब देखिए क्वेश्चन में हमको दिया गया है ए लिखें या माड ऑफ ए लिखें, एक ही बात है, क्योंकि परिमाण की बात है। जब ऊपर ये लकीर नहीं खींचे, तीर नहीं खींचेंगे तो परिमाण ही होगा। तो ए कहें या माड ऑफ वेक्टर ए कहें, एक ही बात। तो वेक्टर ए का यूनिट मैग्नीट्यूड कितना है? तीन, वेक्टर बी का चार, वेक्टर सी का पाँच। और क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि mod of vector A plus mod of vector B बराबर माड ऑफ वेक्टर सी, यानी वेक्टर सी का परिमाण वेक्टर ए और वेक्टर बी के बराबर है, vector A plus vector B के योग के परिमाण के बराबर है। तो आप दोनों तरफ स्क्वायर कर दें अगर, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B cos theta बराबर इधर सी स्क्वायर हो जाएगा। ये देखिए बीच में two A B cos theta लिखा है, उससे कोई दिक्कत नहीं। तो अब ए का परिमाण तीन है तो इसका स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा, plus two A B cos theta plus B का परिमाण चार है, इसका स्क्वायर करेंगे तो सोलह हो जाएगा बराबर सी का परिमाण पाँच यूनिट है, इसका स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा। तो two A two A B cos theta बराबर सोलह नौ पच्चीस, ये इधर आएगा तो जीरो हो जाएगा। तो two A B cos theta बराबर जीरो, यानी कास थीटा बराबर जीरो, तो थीटा बराबर नब्बे डिग्री होगा। वैसे भी आप समझ लीजिए कि तीन चार है और परिमाण पाँच है, तो पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर करेंगे तो वो पाँच ही आ जाता है। तो कर्ण का स्क्वायर शेष दोनों भुजाओं के स्क्वायर के बराबर है, तो इसका मतलब नब्बे डिग्री कोण है, तो थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री आ गया। इसी को पाई बाई टू लिख सकते हैं, यानी पाई का मान एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो पाई बाई टू करेंगे तो नब्बे डिग्री आ जाएगा। तो सात का ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, ए पाई बाई टू। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, कह रहा है मोशन इन ए प्लेन, मतलब एक समतल में गति। तो कह रहा है the x and y coordinates of a particle at any time are x बराबर five t minus two t square and y बराबर ten t respectively, where x and y are in metre and t in second, the acceleration of the particle at t बराबर टू सेकेंड इज. तो देखिए एक प्लेन में मोशन हो रहा है तो दो अक्ष मान लिए हैं, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। तो एक्स एक्सिस में एक्स की वैल्यू दे दी गई है five t minus two t square और वाई की वैल्यू दे दी गई है टेन टी। अब कह रहा है एक्स और वाई मीटर में है, टी सेकंड में है, तो पार्टिकल का त्वरण क्या होगा दो सेकंड के बाद।
तो यहाँ पर देखिए जैसे क्वेश्चन में दिया गया है वैसे हमने लिख लिया। तो x बराबर five t minus two t square, y बराबर टेन टी। अब देखिए, अब देखिए ये <clears throat> हमको विस्थापन दिया गया है, x और y ये विस्थापन है। तो पहले विस्थापन से हम वेग निकालेंगे, फिर वेग से त्वरण निकालेंगे। इस क्रम में चलते हैं। सबसे पहले विस्थापन से वेग निकलेगा, वेग से त्वरण। और अगर हमको त्वरण दे दिया जाए और पूछे विस्थापन कितना है, तो पहले त्वरण से उल्टा करेंगे, त्वरण से क्या निकलेगा, वेग निकलेगा, फिर वेग से क्या निकलेगा, विस्थापन निकलेगा। अब किसमें समाकलन करना है, किसमें अवकलन करना है, वो देखते हैं। तो देखिए जब विस्थापन दिया है, विस्थापन से हमें त्वरण तक जाना है तो डिफ्रेंसिएशन करते चले जाएंगे, d x upon d t करेंगे। यहाँ पर भाग होगा और जब उल्टा चलेंगे तो गुणा वाला सिस्टम हो जाएगा। <clears throat> हमारे कहने का मतलब डिफ्रेंसिएशन में जैसे d x upon d t यानी भाग वाला सेक्शन, उसमें गुणा होगा। या कुछ नहीं समझ में आ रहा तो सीधी सी बात है <clears throat> कि हमको विस्थापन से त्वरण तक जाना है तो पहले वेग निकालेंगे, तो वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय अंतराल। तो विस्थापन कितना है, dx, छोटे समय विस्थापन के लिए dx लिखते हैं और छोटे समय अंतराल के लिए dt लिखते हैं। तो dx upon dt हो गया, बराबर हो गया। अब देखो ये विस्थापन दिया है, विस्थापन से वेग तो dx upon dt यानी विस्थापन बटे समय अंतराल, तो ये t है तो t के साथ t, तो ये फाइव टी हो गया, कटेगा अगर, वैसे कटता नहीं हमने बताया लेकिन समझने के लिए। और माइनस, अब देखो यहाँ पर जिसका स्क्वायर होगा उसका गुणा होगा, मतलब ये जैसे स्क्वायर है तो दो का भी स्क्वायर होगा, ये पूरा एक साथ होगा तो टू का भी स्क्वायर होगा, या ये कहें कि ये जो दो है तो इसका इधर गुणा होगा तो दो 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 में दो का गुणा होगा तो चार होगा, तो फोर टी। अब ये स्क्वायर होता लेकिन टी से टी चाहेगा तो केवल टी बचेगा। इसी प्रकार इसको देखते हैं तो d y by d t होगा, अब ये टी से टी जाएगा तो केवल दस बचेगा, तो दस लिख दिया गया। तो इसलिए we x कितना हो गया, अब देखिए वेग वही बताया ना कि विस्थापन से वेग में जाएंगे तो विस्थापन वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल, तो ये काम किए तो ये आ गया हमारा we x बराबर five minus four t, V y बराबर आ गया टेन। अब इसी प्रकार अब वेग से त्वरण की ओर जाएंगे तो त्वरण बराबर क्या होता है, वेग परिवर्तन की दर को सम त्वरण कहते हैं, यानी v x upon v t d t होगा, d v x upon d t छोटे के लिए। तो देखिए लिख दिया d v x upon d t, तो ये आ गया हमारा। इसमें देखिए टी है ही नहीं तो ये हट जाएगा, D V X upon D T इसमें नहीं है तो ये हट जाएगा, जिसमें होता है केवल वही रहता है, तो ये नहीं है तो ये हट जाएगा तो माइनस फोर, और टी है तो टी से टी जाएगा तो माइनस फोर बचेगा। इसी प्रकार इसमें देखिए D V Y by D T, इसमें टी का कोई वो नहीं है, यानी टी के हिसाब से नहीं बदल रहा, पूरा हट गया यानी जीरो लिख दिया। तो इसलिए अब इसी को विस्थापन वेग परिवर्तन की दर को समय अंतराल कहते हैं, तो वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। तो त्वरण एक्स एक्सिस में ए एक्स बराबर माइनस फोर आ गया और ए वाई बराबर जीरो आ गया। तो एक्सेलरेशन क्या हो गया, वेक्टर ए बराबर A X I cap plus A Y J cap. X axis में और वाई एक्सिस में दोनों को दिखाना है अगर, तो उनके एकांक सदिश जो जिस अक्ष में लिखा जाता है उसको साथ में लिखते हैं। तो एक्स एक्सिस के लिए आई कैप लिख दिया, वाई एक्सिस के लिए जे कैप लिख दिया। तो A X I cap plus A Y J cap. अब चूंकि ए एक्स आई कैप तो ए एक्स दिशा में माइनस फोर है तो माइनस फोर आई कैप हो गया, और वाई वाले में जीरो है तो पूरा जीरो हो गया, तो माइनस फोर आई कैप हो गया। इसलिए the acceleration of the particle at T बराबर टू सेकेंड is, अब टी बराबर दो सेकेंड के लिए minus four metre per second square हो जाएगा। अब देखिए चूंकि टी का कोई टर्म आया ही नहीं इसलिए दो का गुणा नहीं करेंगे, क्योंकि टी है ही नहीं। देखिए तो है ही नहीं तो दो सेकंड के बाद भी त्वरण minus four metre per second square ही होगा। तो आठ का बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब नौवां क्वेश्चन देखते हैं। नौवें क्वेश्चन में हमसे कह रहा है the position vector of a particle vector R as a function of time is given by. तो कह रहा है जो स्थित सदिश है किसी कण किसी कण का, तो वो वेक्टर आर से रिप्रेजेंट किया गया है, और वेक्टर आर किस प्रकार से काम करता है, वेक्टर आर बराबर four sine two pi T I cap plus four cos two pi T J cap है। कह रहा है where R is in metre, जहां पर जो आर है ये मीटर में है, टी सेकंड में है, और I and J cap denoted unit vector, और आई कैप और जे कैप क्या है, एकांक सदिश है, along X and Y direction, X और वाई डायरेक्शन में। वैसे भी हमने आपको पहले बताया है कि आई कैप हमेशा एक्स डायरेक्शन में लिखेंगे, Y J cap Y direction में और के कैप जेड डायरेक्शन में, रेस्पेक्टिवली मतलब क्रमशः। तो कह रहा है which one of the following statement is wrong for the motion of particle. तो कह रहा है जो चार विकल्प दिए गए हैं इनमें से कौन सा गलत है इस सब के हिसाब से। तो फिर से पढ़ लेते हैं क्वेश्चन। कह रहा है the position vector of particle, कोई पार्टिकल है उसकी स्थित सदिश वेक्टर आर है जिसको, जिसका फंक्शन टी के हिसाब से किस प्रकार है, वेक्टर आर बराबर फोर साइन तो वेक्टर आर क्या है? <clears throat> Four sine two pi t i cap plus four cos two pi t j cap. जहाँ पे आर हमारा मीटर में है, टी सेकंड में है और आई कैप जे कैप जो है यक्स और वाई डायरेक्शन में एकांक सदिश है क्रमशः। तो कह रहा है कि इनमें से जो चार विकल्प दिए गए इनमें कौन सा गलत है। तो यहाँ पर देखिए जैसे बताया गया है वैसे हम निकालते चले जाएँगे। तो क्वेश्चन में जो विकल्प दिए गए हैं उसी हिसाब से हम यहाँ पर अपना काम कर रहे हैं। तो वेक्टर आर बराबर four sine two pi t i cap plus four cos two pi t j cap ये दिए गए हैं। तो अगर हम अब ये देखिए आर मतलब ये विस्थापन से संबंधित है, विस्थापन आर का मतलब रेडियस जैसे होता है त्रिज्या, तो इस तरह कहीं भी लिखा हो तो वो विस्थापन हो गया। तो विस्थापन है। अब इसको वेग में अगर बदलेंगे तो the velocity of the particle, यानी अगर वेग निकालें इस कण की जिसका ये विस्थापन सदिश इस प्रकार दिया गया है, पोजीशन वेक्टर क्वेश्चन में कह दिया है, तो विस्थापन पोजीशन वेक्टर ये है, मतलब एक तरह से विस्थापन है, तो वेलोसिटी निकालेंगे तो वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल। तो विस्थापन के लिए अगर छोटा विस्थापन है तो डी लगा देते हैं, तो d vector r upon d t बराबर डी अपान डी टी हो जाएगा, वेक्टर आर की जगह ये पूरा लिख देंगे, तो four sine two pi t i cap plus four cos two pi t j cap, तो ये बराबर हो जाएगा हमारा। अब ये देखें ये यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर देखिए टू पाई एंगल है, पाई का मतलब 180, टू पाई का मतलब 180 का दो गुना, तो एक सत्तर से तीन सौ साठ हो जाएगा। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे <clears throat> तो ये देखिए आ जाएगा eight pi cos two pi t i cap minus eight pi sine two pi t j cap. इसको सॉल्व करने पे इतना आ जाएगा। ये त्रिकोणमितीय अनुपात है और ट्रिग्नोमेट्री, अगर ये समझ में ना आए तो आप दीपू सर से पूछ लीजिएगा। तो ये इतना आ गया eight pi cos two pi t i cap minus eight pi sine two pi t j cap. अब अगर इसका मैग्नीट्यूड निकालना चाहें तो चूंकि आई और जे एक दूसरे से 90 डिग्री का कोण बनाते हैं तो पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगी, तो मॉड ऑफ वेक्टर बी बराबर हो जाएगा ये जो मैग्नीट्यूड होगा तो इन दोनों का परिमाण होगा। परिमाण क्या होगा? विकर्ण होगा यानी डायगोनल। तो डायगोनल का जो मान निकालेंगे तो एक भुजा का स्क्वायर प्लस दूसरी भुजा का स्क्वायर यानी आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर और पूरे का इसका स्क्वायर हटेगा तो पूरे का अंडर रूट हो जाएगा। तो देखिए इसका eight pi cos two pi t का होल स्क्वायर प्लस माइनस, ये पूरा चिन्ह सहित लिखते हैं, minus eight pi sine two pi t का होल स्क्वायर, पूरे का अंडर रूट हो गया। तो सॉल्व किया गया तो ये देखिए आठ आठ चौंसठ हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ pi square cos square two pi t plus चौंसठ pi square sine square two pi t बराबर अंडर रूट चौंसठ pi square cos square two pi t plus sine square two pi t. तो ये आ गया अंडर रूट चौंसठ पाई स्क्वायर, क्योंकि cos square plus sine square sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। तो ये आ गया हमारा एट पाई मीटर पर सेकंड, ये हमारा मैग्नीट्यूड निकल के आ जाएगा। तो नौ का ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये जहां पर ये साइन काट थीटा इस तरह के कैलकुलेशन है, ये दीपू सर से पूछ लिया करिए, वो बैठ के आपको बता देंगे। तो यहाँ पर देखिए जो नौ का ए ऑप्शन है, ये एट पाई मीटर पर सेकंड जो है हमारा वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड आ गया, परिमाण आ गया। तो नौ का ए हमारा सही है, देखिए ध्यान देना है, ये सही है, जबकि क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि which one of the following statement is wrong for the motion of particle. तो ये सही है, गलत नहीं है, इसको गलत को हटा दीजिए तब ये वाला सही हो जाएगा। और बाकी गलत देखना है तो हो सकता है क्वेश्चन में कुछ त्रुटि हुई हो, तो ये सही है, हमको इतना पता है। गलत कौन सा है इसको हो सकता है इस पुस्तक में कुछ गड़बड़ी हो गई हो, बताना गलत है लेकिन सही वाले को सही किया है। अब क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। <clears throat> कह रहा है particle is moving such that it position coordinates x y are two and three. तो कह रहा है कोई पार्टिकल है वो <clears throat> मोशन मूविंग मतलब मोशन में है, घूम रहा, मूव कर रहा है, चल रहा है, such that its position coordinate, तो इसके स्थिति के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या है, एक्स वाई और दो तीन है, एक्स वाई है और दो तीन है। एट टाइम टी बराबर जीरो, समय टी बराबर जीरो पर सिक्स मीटर तथा सेवन मीटर है और समय <clears throat> टी बराबर दो सेकंड पर तेरह और चौदह मीटर है। तो कह रहा है समय टी बराबर पाँच पर average velocity vector v average क्या होगी जब t बराबर जीरो से t बराबर पाँच सेकंड तक लिया जाएगा। तो फिर से क्वेश्चन देखते हैं कि कोई पार्टिकल है वो मूव कर रहा है यानी चल रहा है, उसके पोजीशन कोऑर्डिनेट यानी स्थिति कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वाई और दो तीन है, एक्स वाई तथा दो तीन है। ये कब है, टाइम टी बराबर एट टाइम टी बराबर जीरो पर सिक्स मीटर तथा सेवन मीटर चलता है, एट टाइम टी बराबर थ्री पर टू सेकेंड पर तेरह और चौदह मीटर चलता है। ये देखिए कामा करके लिखा है, मतलब एक एक्स एक्सिस में एक वाई एक्सिस में, देखिए यहाँ एक्स वाई लिखा है। और टाइम टी बराबर पाँच सेकंड पर <clears throat> कह रहा है उसका अगर एवरेज वेलोसिटी वेक्टर निकालें, मतलब औसत वेग सदिश निकालें तो क्या होगा, कितने के बीच औसत निकालना है, टी बराबर जीरो सेकंड से टी बराबर फाइव सेकंड तक। तो इसको देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए एट टी बराबर zero the position vector of the particle is vector R one बराबर two i cap plus three j cap. तो जब टी बराबर जीरो सेकंड है तो उस समय स्थित वेक्टर क्या होगा पार्टिकल का, उसको वेक्टर आर वन माना है, वो होगा two i cap plus three j cap. यहाँ पर देखिए जीरो समय पर two i cap plus three j cap, ये एक्स एक्सिस में है, ये वाई एक्सिस में है। तो टू के साथ एक्स एक्सिस वाला एकांक सदिश आई कैप चला गया और तीन के साथ वाई एक्सिस वाला एकांक सदिश जे कैप आ गया। तो two i cap plus three j cap हो गया जीरो सेकंड पर, टी बराबर जीरो पर दिया और टी बराबर दो पर इतना दे दिया, टी बराबर पाँच पर इतना दे दिया। तो इसको देखते हैं एट टी बराबर पाँच सेकंड, देखिए टी बराबर जीरो सेकंड पर इतना दे दिया है। अब टी बराबर पाँच सेकंड पर अगर देखें तो क्वेश्चन में दिया है तो टी बराबर पाँच सेकंड पर ब्रैकेट में तेरह और चौदह लिखा था, तो पोजीशन ऑफ पार्टिकल क्या हो जाएगी, वेक्टर are to बराबर तेरह आई कैप प्लस चौदह जे कैप। ये हमारा हो जाएगा एक्स एक्सिस में, ये हमारा हो जाएगा वाई एक्सिस में। ये देखिए टी बराबर दो सेकंड पर ये है, नहीं टी बराबर दो सेकंड पर छः मीटर और सात मीटर है, टी बराबर पाँच सेकंड पर तेरह और चौदह है। तो ये एक्स एक्सिस में होगा, तो एक्स एक्सिस के लिए आई कैप, वाई एक्सिस के लिए जे कैप।
तो देखिए वेक्टर आर टू बराबर तेरह आई कैप एक्स एक्सिस के लिए प्लस चौदह जे कैप वाई एक्सिस के लिए। अब देखिए displacement from R one to R two, अब जीरो से are to तो डिस्प्लेसमेंट मतलब विस्थापन कितना होगा from R one to R two, तो बाद वाले में से पहला वाला घटाते हैं तो डेल्टा आर हो जाएगा, डेल, वेक्टर डेल्टा आर हो जाएगा vector R two minus vector R one. तो ये हो जाएगा हमारा are to कितना है तेरह आई कैप प्लस चौदह J cap minus R one कितना है minus two I cap plus three J cap, जैसा जीरो में निकाले थे। अब इसको घटाएंगे तो ये आ जाएगा आई के साथ आई घटेगा तो तेरह में दो गए ग्यारह आई कैप प्लस चौदह में तीन गए ग्यारह जे कैप। अब देखिए ये पूरा ये, ये खोल देंगे कोष्टक तो ये भी माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस, तो ये माइनस हुआ तो तेरह में दो गए ग्यारह बचा, चौदह में ये घटा तीन तो ग्यारह बचा। अब एवरेज वेलोसिटी, अभी देखिए विस्थापन डिस्प्लेसमेंट हमारा निकल आया इतना, अब एवरेज वेलोसिटी तो वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल, तो विस्थापन बटे समय अंतराल, तो वेक्टर we average बराबर विस्थापन कितना है इतना है और समय अंतराल पहले जीरो था फिर पाँच, तो पाँच में बाद वाले में पहला वाला घटाते हैं तो पाँच में से जीरो घटा दिया तो ये आ गया ग्यारह बटे पाँच। अब ब्रैकेट में ये आ गया I cap plus J cap, चूंकि दोनों में, दोनों में ग्यारह है इसको कॉमन ले लिए तो ये आ गया ग्यारह बटे पाँच I cap plus J cap. तो दस का हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब आज बस यहीं तक। अब ग्यारह नंबर क्वेश्चन से अगले लेक्चर में स्टडी करेंगे।